जैसे इलेक्शन डिपार्मेंट इलेक्शन की प्रिपरेशन्स में लगा है आप भी जो है काफी व्यस्त है आपकी डिफिकल्टी यह रहती है कि आपको खास करके प्रिंट मेडियाज को पर्टिक्लर टाइम तक अगर इंफॉर्मेशन आ गई ठेक अधिक जनाव आप इदर आ सकते हैं पीछे वाली साइट से जो है फोड़ा सब माली आप कैसे अड्जिस्ट कर सकते हैं देख लिए ठीक मेरे राइट हैंड साइट पर जो है अडिशनल स्यों साहब है स्री राहूल जी फिर लेप्टाइंड साइट पर स्पेशल सेक्रेटरी निरुपा उनके बगल में जोईंड सीओ साब आएंगे वह आभी क्योंकि आपकी जो स्टाटिक्स से वह बेसिकली वही देखते हैं उनके बगल में मेरे डेप्टी स्यों है मतलब अडिशनल स्यों ज सेक्रेटरी स्री संदेश फिर हमारे डेप्टी डायरेक्टर जो स्वीप देखते हैं मीडिया से जो रुबुर होते हैं सपना जी जो आज के प्रेस का में परपस जो है फर्स्ट फेस का इलेक्शन हुआ है और उस इलेक्शन में जो पूल परसेंटेज और बाकी चीजे जो रही है एक जनेरल टर्म पर आप से सांजा करना शेयर करने के लिए है डेफनेटलि आपके मन में बहुत सारे स्पेसिफिक इंस्टंसे हो सकते हैं स्पेसिपिक इवेंट से रिलेटेड क्वेरीज हो सकती है हमने जो सोशेल मेडिया पर या दूसर पर जो रेज हुई थी उसको अप्रोप्रियेटली डिस्पोज आप किया है कहीं रिबटल दिया है या जहां कहा अलगा तो किया है इस्टिल आपके मन में अगर कोई इंडिव स्पेसिपिक क्वेरीज आती है तो हम आपको अभी रिप्लाइ नहीं दे सकते उसका जो भी स्टैटस से चेक करते हुए ज़रूर आपसे आपको उसका उसके बारे में रिवर्ट बैक करेंगे जो अन्डिबल कमिशन ने तीन फेज्स में एलेक्शन्स अनौंस किया 16 अगस्ट को और फर्स्ट फेज जो है आज पूल कल्मिनेट हुआ है सेवन डिस्टिक्स में, 24 आसेंबली कॉंस्टुञसीज में, वसमि सोला आसेंबली कॉंस्टुकॉंसी अनन्त कस्मिर डिविजन की और ऑर आठ आसेंबली कॉंस्टुञसी जमु कर दिविजन की है In-Poll Porkrya'a के दर्मियान Statutically, constitutional- this is всё pooling. 쳇सिंद is hote मेरे तुन है तो पूरी प्रोप्रप्रपरक्रिया के दर्में सीब एलेक्ष्यन कमिश्णर स्री राज्य कुमार जी और उन के वचność और Scali को मानिटर करेंगे और जहां जहां लगा वहां इंस्टक्शन्स गाइड़न्स भी किया है जहां तक रहा पॉल परसेंटेज स्पेसिपिक जिसमें आप ज्यादा रूची रखते हैं उसमें किस्तवाड जीले में पॉल परसेंटेज हाईस्ट गया है और लोएस्ट जो है पॉ पॉलिंग स्टेशन्स हमने टेरिटोरियल एरिया में बनाये थे और अडिशनली 24 लोकेशन पर माइगरंट के लिए स्पेशल पॉलिंग स्टेशन्स बनाये थे उसमें 19 जगह जमूव सीटी में एक उधंपूर में और चार दिल्ली में स्पेशल पॉलिंग स्टेशन्स हमन आपके साथ जो है शेयर करेंगे शेयर करने से पहले मैं एक राइडर लगाना चाहूंगा क्योंकि यह स्टाटिक्स की बात है नंबर्स की बात है आप कोई ऐसे न समझे कि हमने पर्टिकलर नंबर या परसेंटेज बताया तो वही वह किस तरीके से बताया है फरस्ट एन फॉर्मोस्ट नंबर या परसेंटेज बताने का कारण जो है नार्मली आप भी रुची रखते है कि कितना लोगों का पार्टिक्पेशन बढ़ा है तो बढ़ा हुआ परसेंटेज बढ़ा हुआ पार्टिक्पेशन नंबर के फॉर्म में एक जनरल नंबर के फॉ हमने किया है अभी जो assembly constituencies है उनकी संख्या और उनकी जो territorial extent है वो पहले कभी नहीं था तो डिलिमिटेशन के बाद पहले जमुएन कस्मेर आज जो जमुएन कस्मेर है उसमें 83 assembly constituencies होती थी अब वो संक्या बढ़कर के नब्बे हो गई है और अल्मॉस्ट मैग्जियूम या सभी constituencies का जो territorial area है चेंज हो गया है उसे चलते कंपेरिजन के लिए हमने assembly consistency as a unit लेने के बजाए district as a unit लिया है क्योंकि present जो 20 districts जमुएन कस्मेर में है वो 2007 से है तो 2008 14 और 19 में जो इलेक्शन्स हुए है उननीस में Parliament का इलेक्शन्स हुआ था और 2024 में जो पार्लेमेंट इलेक्शन्स हुआ है तो इन इलेक्शन्स का जो फिगर district wise workout क्या है अब district wise workout करने का मतलब मैं बताना चाहूंगा जैसे पहले कुछ एक assembly constituencies एक दो जीले में भी spread होती थी जैसे रियासी constituency रियासी as well as उद्वंपूर जीले में spread थी इंदर्वाल constituency जो है किस्तवाड as well as डोडा में spread थी वैसे similarly दिवसर constituency जो कुलगाम की है वो कुलगाम as well as अनपनाग में spread थी अभी delimitation के बाद कोई भी constituency आईसी नहीं कि एक जीले से ज्यादा एक जीले से बाहर जो उसका spread जाता है तो उससे चलते हमने जो district wise भी जो figure workout किये है वो भी जो है उन polling station को मद्दे नजर रखते जो आज के district से one polling station को मद्दे नजर रखते हुए बनाए हुए है और उसमें थोड़ा fractional कुछ एक corrections changes हो सकती है broader इसका purpose इतना ही है कि एक understand करना कि कि कितने percentage लोगों ने participation किया है और comparatively past जो एक दो market का जो comparable period है उसमें यह percentage कहां फिगर होता है part special कितना percentage कितना रहता है क्या वह highest है यह second highest है यह जो भी है तो main purpose जो है उस particular percentage आरा यू करने का generic understanding है ना कोई specific numerical statistical exactness इस राइडर के साथ ही जो है मैं आपसे data share करना चाहूंगा इस जो सेवन डिस्टिक्स में पोल आज हुआ है आप सब जानते हैं साउथ कस्मेर के जो चार जीले है कि असमें पिछले अर्मोस्ट हरे के इलेक्शन में पोल परसेंटेज बहुत भी लो रहता था इवन कुछ एक इलेक्शन में सिंगल डिजिट से जादा भी नहीं गया वा लोग सबाई इलेक्शन जो अपरेल मही में हुए उसमें पोल परसेंटेज बढ़कर के 41 फिजदी पुलवा मामा गया अनंतनाग में जो है वो 56 परसेंट के करीब गया ओर आल वैली में जो है 52 परसेंट पोल परसेंटेज रहा था तो जो वैली और डोडा के जो तीन जील है मिलकर के मैं कोई भविश्य कहने के लिए यहां नहीं हूँ लेकिन जस्ट आप भी जानते हैं और हमारा भी जो एक्सपिरियंस है दो डेकेड के करीब का यही है कि आने वाले जो दो फेजेस है सेकंड फेज और थर्ड फेज उसमें डेफिनेटली ओर पोल परसेंटेज इस फरस्ट से जादा रहेगा फिर्स्ट फेज में उन एरियाज रहे जहां ट्रडिशनली पोल परसेंटेज काफी लो रहा था था अभी जो है यह पोल परसेंटेज काफी बड़ा हुआ है और बड़े हुए पोल परसेंटेज के जो रिजन्स आपको भी पता है श्तिल मैं बताना चाह इसमें first and foremost अगर कोई reason है तो सुद्रे हुए आलात और जिसे चलते लोगों में डर खोप ना होना लोग जो है समझ चुके है कि शान्ती और अमन तरक्की के लिए बैलट ही एक में परिया है और उसी के चलते लोगों ने लोग सबाई elections में participate किया और बड़ चरकर के जो है आज का जो first phase हुआ assembly का उसमें भी participate कर रहे हैं दूसरा उसमें जो factors रहा reasons रहे candidate political parties इनका भी काफी हम रोल रहा है candidate political parties अर्लग अलग अलग नुकन corner में जा करके अपनी जो दलीले लोगों के सामने रखे अपने workers leaders के जरिये से mobilization किया उससे भी poll percentage बढ़ा हुआ है उनका भी रोल जो है इसमें काफी अहम है मैं मानता हूं तीसरा जो है जो awareness election department करता है poll percentage बढ़ाने से related inclusive elections कराने से related ethical voting कराने से related उसका भी इसमें काफी important role रहा है जिसको हम brief में sweep कहते हैं systematic water electoral education and participation तो यह 3-4 factors मुझे लगता है इन सब में कार्निभूत रहें जिससे चलते overall poll percentage जो है अच्छा रहा है सुबह छे बज़े से हमारी polling parties मौक पूल में जुड़ गई थी छे से साथ बज़े तक उन्होंने मौक पूल किये और साथ बज़े से एक्च्छल पूल शुरू हुआ हर दो घंटे के बाद जो है honorable commission के जो technological apps है website से portal से उस पर यह water turnout आपसे सांजा किया हुआ है नव बज़े ग्यारा बज़े एक बज़े तीन बज़े और पास बज़े का water turnout जो है आप से share क्या हुए आप सब उसको जानते हैं अभी जो six बज़े का जो पूल परसेंटेज है वो tentative है आप सब जानते है कि इस फेज में उन जीलों वो जीले शामिल है दैसे किस्तवाड है रिमोट एरियाज है उसके मडवा वाडवन दच्छन मिचेल या डोड़ा के रामबन के एरियाज है रिमोट एरियाज वहां से इसको रिशेप्शन सेंटर पर आने के लिए टाइम लगेगा जो भी हमने इनफॉर्मेशन उन से ली हुई है वो टेलिपोनी के लिए ली है उसमें करेक्शन जो है डेफिनेटली फ्रक्शनल करेक्शन हो सकता है और आप उसी यह जो मेरा सब्मेशन है उसको धान में रखत जो डिश्टिक वाइज पॉल परसेंटेज जैसे मैंने कहा किस्तवाड में जो है 77 परसेंट जाता है और पुलवामा में जो है 46 परसेंट पॉल परसेंटेज रहा है वो लोग सबा जो लास्ट हुई है उससे भी हाइस्ट है इंपोर्टन बात यह है कि लास्ट जो सेवन एलेक्शन्स वे इस पर्टिकुलर एलेक्शन्स को पकड़ते हुए 2009 का लोग सबाइलेक्शन, 2014 का लोग सबाइलेक्शन, 2019 का लोग सबाइलेक्शन, 2024 का लोग सबाइलेक्शन, यह चार लोग सबाइलेक्शन और तीन असेम्बली एलेक्शन, 2008, 2014 और अभी जो दोग सबाइलेक्शन का हो रहा है इन साथ एलेक्शन्स में यह पॉल परसेंटेज जो है फायस्ट है शुपया में भी सैम है यह पॉल परसेंटेज सेवन एलेक्शन्स में हायस्ट है 53 परसेंट अभ इससे पहले के फिगर्स हमारे पास है आप जानते हैं डिश्टिक्स उससे में डिफरेंट होते थे और असे चलते कंपेरिबल करना मुश्किल जाता था उसलिए हमने थोड़ा सा आसान हो इसलिए 2008 के बाद वाले फिगर लिए हुए जहां तक किस्तवार की बात है किस्तवार भी हायस्ट है डोड़ा जो है सेकंड हायस्ट जाता है रामबन भी जो है इसमें सेकंड हायस्ट पर है बाकि अनंतना और कुलगाम जो है यह भी तकरिबन जो है सेकंड हायस्ट या हायस्ट के नजदीक पहसर है और राल बताने के बा जो साउथ कस्मेर के जीले जहां बहुती लोग परसेंटेज होता था वहां जो है काफी बड़े प्रमाने पर पॉलिंग हुई है लोगों का पार्टिशिपेशन अच्छा रहा है और इन जीलों में भी लास्ट सेवन इलेक्शन्स का यह हाइस्ट परसेंटेज रहा हुआ है पंपूर 44.78 त्राल 40.58 पुल्वामा 50.4 राजुरा राजपूरा 48.07 जैनपूरा 52.64 शुपया 54.72 दमाल हांजीपूरा 68 परसेंट कुल्गाम 62.70 देऊसर 57.30 दूरू 57.90 कोकरनाग 58 अनंतनाग वेस्ट 45.93 अनंतनाग 41.58 स्रिगुपवारा 56.02 स्रिगुपवारा विजब्यारा इस कॉंश्टोंसी का नाम जोय स्रिगुपवारा विजब्यारा 56.02 शांगस अनंतनाग इस्ट 53.50 पहल्गाम 62. 57.86 इंद्रवाल 80.06 हाइस्ट पूल परसेंटेज वादी असेंब्ली कॉंश्टोंसी इंद्रवाल है और आप सब जानते हैं इसमें बहुती रिमोट एरियाज है मडवा वाडवन के चाद्रू के किस्टवाड 75.04 पाडर नाक्षेनी 76.80 भदरवा 67 परसेंट डोड़ा 70.21 परसेंट डोड़ा वेस्ट 74.14 रामबन 67.34 बनियार 68 परसेंट तो अवराल जो हमारा पूल परसेंटेज रहा है वो 59 परसेंट के करीब जाता है इसमें फ्रैक्शनल इंक्रीज जो है अपेक्शित है क्योंकि जो माइगरेंट के लिए 12C फार्मस के जरिये से पोस्टर लोटिंग होती है और दूसरेक्टेगरी के लिए जो पोस्टर लोटिंग होती है वो लाज्ट डे सो काॉंटिंग का जो दिन है तब तक वो आती है Halo एक्स भी हमने इश्यू कर दिये हैं वह भी काउंटिंग के दिन तक आते हैं तो और जो पॉल पाटी जो रिमोट एरियाज में वह जब रिशेप्शन सेंटर पर पहुचेगी तो फाइनल फिगर कंक्रेट फिगर उनसे हमें मिलेंगे क्वोट सारे स्थेक्षोडर्स को इनवाल करने के लिए एलेक्शण ओल इंकलूजीव करने के लिए काफी मेहनत किया है पहली बार जमौन कस्मेर असेंबली क्षीट असेंबली इलेक्शन में आबब 85 उम्र रखने वाले या 40 परसंट से ज्यादा डिसिबिंटी रखने वाले स्पेशल येबल परसंस के लिए होम नोटिंग की फैसलिटी अवलेबर कराई थी और उसमें काफी लोगों ने सीरकत कि साथ बसाथ पूलिंग स्टेशन पर जो फैसलिटी जरती है बेसिक अमनिटी जरती है उसमें भी इंक्रीज करने का हमने प्रयास किया है ना सिर्फ पाने बिजली टॉइलेट इवन हेल्प डिस्क है सेपरेट क्यूज है विल्चेर्स है इस जरिये से भी जो है आने वाले वोटर का कोलिंग स्टेशन का एक्सपिरियंस बेटर हो उसलिए हमने प्रयास किया है हर एक वोटर को 100% वोटर स्लिप जो है डिस्टिबूट की थी जिसका काफी यूज हुआ जो आभी अभी स्पेशल समरी रिविजन हुआ जुले अगस्ट में उसमें जो नए वोटर जुड़े थे उनके इपिक कार्द स्पीड पोस्ट के जरिये से डिस्टिबूट किये है मैग्जियम को मिले है इवन मिले भी नहीं तो भी कमिशन ने जो अधर अल्टरनेट्व टोइल डाकुमेंट्स अलाओ किये थे उनको मानते हुए उनने भी वोट कास्ट किये है जो बारा इपिक कार्ड के अलावा जो डाकुमेंट्स है उसमें अधार कार्ड है नरेगा का जाक कार्ड है बैंक का पास्स बुक ए पोस्टापस को पास्बुक है ड्राइविक कार्ड है गोवर्मेंट एंप्लईज कаете काड है या दूसरे आप जैसे मीडिया के साथियों को पूलिंग स्टेशन पर जाकर के हो रहाए जो पूल है उसको कफर करने के लिए जो हम अथराइजिशन स्लिप्स देते हैं पासेज देते हैं कमिशन की जरिये से आती हैं फर्स्ट फेज में तकरीबन सोला सो प्रेस परसंस को उसमें सभी इन प्रमाइजिंग सिक्रेसी वहां के फोटोग्राफ्स वीडियो और बाकी स्टोरी जो है कलेक्ट कर सके आपके चानल के जरिये से जो इसको हाइलाइट कर सके कि स्विप में जो है काफी काम हुआ है और एक इनुविटिव चीज हमने करने का प्रियास किया है वह एंवायर्मेंट कंसर्न को ध्यान में रखते हुए प्लेंटेशन्स अब तक 75,000 से ज्यादा प्लैंटस हमने प्लैंट्स किये हैं और रिमेनिंग जो दिन है एक तारिक तक झुट पोल्लिंग चलनी हैं रिमेनिंग दो फेजस वाले वहां भी प्लैंटेशन होगा और एक लाग से ज्यादा प्लैंटस करने का हमारा प्रियास रहेगा कस्मेरी माइग्रेंट्स जिनके लिए इज आफ वोटिंग के चलते कमिशन ने यह अंफार्म को डिस्पेंस भी करते हुए जोनल पोलिंग स्टेशन्स एस्टाबलिश किये थे जम्मौ और उधंपूर में और इन जम्मौ और उधंपूर के जो स्पेशल माइग्रेंट पोलिंग स्टेशन्स थे उस पर कस्मेरी माइग्रेंट कमुनिटी ने काफी बढ़ चर करके हिस्सा लिया दिल्ली में जो चार लोकेशन्स पर स्पेशल पोलिंग इस्टाबलिश किये थे वहां भी और ने हिस्सा लिया और हमने वहां क्योंकि दिल्ली टेरिटोरियल एरिया काफी बड़ा है तो वहां उनके लिए ट्रांस्पोर्ट की भी सुविधा अविलेबल करवाई थी अब अब बाकी कोई जनरीक आपकी क्वेरीज होगी तो उसको हम असकर बाइए जहां तक हम कह सकते हैं कि रीपोल करने तक की कोई नहीं आई है है डेफनेटली पूलिंग स्टेशन के प्रेमाइस में कहीं कहीं कुछ कंडिडेट्स सपोर्टर्स के बीच में आर्गुमेंट्स हुए उसको हमने टाइमली आड्रेस किया लेकिन कोई ऐसा इंस्टेंस आप तक रिपोर्टर नहीं है कि जिससे चलते हमें रीपोल करने की ज खाया जा रहा है पुलीस की तरफ से दूसरी जाने जो खातून उम्मेद्वार है वहां पर उनका इल्जाम है कि उन्हें हिरासा किया गया क्या किसी तरह का एक्शन आपकी तरफ से किया गया या जहरी और है यह पर्टिकुलर वीडियो जो हमने देखा हुआ है सीएप यह उसमें उसी समय वहां मौके पर मवजूद थी जो कुछ भी हुआ कंसर्ण डेप्टी कमिशनर ने का अगनिजन से लेते हुए इमिडियेटली वहां मौके पर गए आरो भी मौके पर गए और उसको रिजाल किया कि 2014 में कितनी पर परसंटेज थी ओवराल जो जुमोहिन कस्मीर की अभी इस पर्टिकुलर जो फेजेज जो है इसकी जो 2014 की जो परसंटेज जो थी डिस्टिक वाइज हमने वरकाउट की है क्योंकि परसंटेज को मिला करके परसंटेज निकालेंगे तो गलत हो जाएंगी त कि 2014 की पुलवामा में जैसे थी वो 44 परसंट थी शुपया में 48 परसंट थी कुलगाम 59 थी अनंतनाग 60 थी किस्टवार 76 थी डोडा 73 रामबन 70 थी असेम्बली एलेक्शन मेरे काल सी 2014 की आप बात कर रहें ठीक 2014 एसेम्बली एलेक्शन की हमने यह बता है शुक्रिया थैंक यू